जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी बोर्ड एग्जाम 2024 के बारे में, यानी कि जितने भी बच्चे यूपी बोर्ड का एग्जाम 2024 में देने वाले हैं, यह वीडियो उन बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए जो ऑफिशियल बोर्ड की वेबसाइट है उसके द्वारा जो मॉडल प्रश्न पत्र जारी किया गया है सत्र 2023 और 24 के लिए, उसी प्रश्न पत्र को लेकर आया हूँ। यानी कि जो आपकी यूपी एमएसपी की वेबसाइट है, यानी उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद, उस पर आप जाके देखेंगे तो ये आपको मॉडल प्रश्न पत्र मिल जाएगा और इसकी पीडीएफ सहित आपको मिल जाएगी। और देखिए, इस प्रश्न पत्र का जो पूर्णांक है वो 70 है और आपको भी पता होगा कि आपके भी जो बोर्ड एग्जाम में प्रश्न पत्र आता है उसका भी पूर्णांक 70 होता है। यानी कि जो एग्जामिनर बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर को सेट करता है उसी एग्जामिनर के द्वारा इस मॉडल पेपर को क्या किया गया है, सेट किया गया है। यानी कि मान लीजिए कि ये आपको एक प्रतिदर्श प्रश्न पत्र है, यानी कि एक मॉडल है, एक प्रारूप है, जैसे आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में प्रश्न आते हैं वैसे ही प्रश्न इस प्रश्न पत्र में होंगे और यह विषय हिंदी के लिए है। ओके, देखिए समय आपका तीन घंटे पंद्रह मिनट है और आपको कुछ सामान्य निर्देश यानी कि निर्देश दिया गया है पेपर को लेकर, जैसे हर एक पेपर पे निर्देश लिखा होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, पहला निर्देश आपके सामने है कि प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए क्या होता है, निर्धारित होता है। यानी कि जो पंद्रह मिनट आपको मिलता है वो आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित होता है। दूसरा है आपका कि प्रश्न पत्र दो खंडों अ व ब में क्या होता है, विभाजित होता है। जो प्रश्न पत्र आपको मिलेगा उसमें दो खंड होंगे, एक खंड आपका अ होगा और एक खंड आपका ब होगा। और अ खंड में आपके बीस बहुविकल्पी प्रश्न होंगे और ब खंड में आपके पचास वर्णनात्मक प्रश्न होंगे। अब देखिए, दिया है कि खंड अ में बीस बहुविकल्पी प्रश्न हैं जिनमें सही विकल्प का चयन करके ओ एम आर सीट पर नीले अथवा काले बाल पॉइंट पेन से क्या करना है, सही विकल्प को गोले को पूर्ण रूप से काला करें, यानी जो सही विकल्प है उसको पूर्ण रूप से काला करना है। ओके, अब चलिए देखिए नेक्स्ट निर्देश दिया गया है कि खंड अ में बहुविकल्पी प्रश्न हेतु प्रत्येक अंक यानी प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक निर्धारित है, यानी एक क्वेश्चन एक नंबर का बहुविकल्पी प्रश्न रहेगा। और टोटल कितने क्वेश्चंस रहेंगे, टोटल बीस क्वेश्चंस रहेंगे, यानी टोटल बीस नंबर के क्वेश्चंस आपके खंड अ में आने वाले हैं और ब में आपको पचास नंबर के क्वेश्चन मिलेंगे। तो चलिए आपने इस निर्देश को पढ़ लिया, अब हम इसके प्रश्न पत्र को देखते हैं कैसा है, कैसे क्वेश्चंस इसमें आए हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका खंड अ स्टार्ट होता है, खंड अ बहुविकल्पी प्रश्न। यहाँ पे आप देख सकते हैं खंड अ और बहुविकल्पी प्रश्न यहाँ से आपका शुरू है और एक नंबर के लिए एक क्वेश्चन है।
कि बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? तो बाबू गुलाब राय किस युग के लेखक हैं? तो देखिए इनकी रचनाएं द्विवेदी युग में भी हैं और शुक्ल युग में भी हैं, लेकिन आप शुक्ल युग को टिक करेंगे ओ एम आर में। शुक्ल युग क्या होगा, इसका राइट ऑप्शन है, क्योंकि शुक्ल युग में इन्होंने ज़्यादातर रचनाएं की हैं शुक्ल युग में। ओके, तो जो बाबू गुलाब राय हैं किस युग के लेखक हैं? तो शुक्ल युग के लेखक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चिंतामणि किस विधा की रचना है? जो चिंतामणि आपकी है वो किस विधा की रचना है? तो देखिए चिंतामणि को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है। जो आचार्य जी हैं हम लोग के, उन्हीं के द्वारा इसको लिखा गया है, आचार्य जी के द्वारा। तो जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं उन्हीं की ये रचना है चिंतामणि। और कौन सी विधा की है? तो निबंध विधा की रचना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गबन किसकी रचना है? जो गबन है, गोदान है, वो किसकी रचना है? तो मुंशी प्रेम प्रेमचंद की। आपको पता होगा गबन, गोदान ये किसकी रचनाएं हैं? तो मुंशी प्रेमचंद की। चौथा क्वेश्चन आपके सामने है कि शुक्ल युग की समय अवधि है। जो शुक्ल युग होता है उसकी समय अवधि क्या है? तो मैंने आपको बताया भी था अगली बार भी कि जो 1919 से 1938 तक, यानी शुक्ल युग की समय अवधि क्या है, 1919 से लेकर 1938 तक। पांचवा क्वेश्चन आपका है कि नीड़ का निर्माण फिर फिर किस विधा की रचना है? जो नीड़ का निर्माण फिर फिर है वो किस विधा की रचना है? तो आत्मकथा विधा की रचना है। अब आप कमेंट करके बताएंगे, सभी बच्चे कमेंट करके बताएंगे कि नीड़ का निर्माण फिर फिर किसने लिखा है, कौन लेखक है इसका, आप उसको बताएंगे। और आत्मकथा विधा की ये रचना है, मैंने बता दिया कि इसका आत्मकथा क्या है, राइट ऑप्शन है कि नीड़ का निर्माण फिर फिर आत्मकथा विधा की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? जो प्रिय प्रवास है वो किस युग की रचना है, इसके बारे में हम बताएंगे। तो प्रिय प्रवास किस युग की रचना है? तो द्विवेदी युग की रचना है। द्विवेदी युग की क्या है, रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मधुशाला किसकी रचना है? जो मधुशाला है वो किसकी रचना है? तो हरिवंश राय बच्चन की रचना है। मधुशाला किसकी रचना है? तो हरिवंश राय बच्चन जी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भरत भारती किसकी रचना है? तो भरत भारती और साकेत ये किसकी रचना है? मैथिली शरण गुप्त की। भरत भारती किसकी रचना है? तो मैथिली शरण गुप्त की। नौवां क्वेश्चन है आपका कि आधुनिक काल कब से कब तक है? जो आधुनिक काल है वो कब से कब तक है? तो सन 1843 से अब तक, क्योंकि जहाँ पे अब तक आ गया यानी ये मॉडर्न टाइम का है, यानी अभी का है, यानी आधुनिक काल कब से कब तक है? तो 1843 से अब तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मतीराम किस युग के कवि हैं? जो मतीराम हैं वो किस युग के कवि हैं? तो रीतिकाल के। मतीराम रीतिकाल के कवि हैं। ग्यारहवां क्वेश्चन है कि हास्य रस का अस्थाई भाव है।
जो हास्य रस का अस्थायी भाव है वो है हास। हास्य रस का अस्थायी भाव हास है। बारहवां क्वेश्चन आपका है कि सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मानो नीलमणि शैल पर आतप परियो प्रकाश, उपरोक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो सोहत ओढ़े पीत पटु श्याम सलोने गात, मनो नीलमणि शैल पर, जहाँ पे मनो मानव जनो जानो आ जाए वहाँ पे उत्प्रेक्षा अलंकार है। यहाँ पे देखिए मानो आ गया तो यहाँ पे क्या है? उत्प्रेक्षा अलंकार है। इसमें एक से दूसरे वस्तु की तुलना की जा रही है, यानी उत्प्रेक्षा अलंकार क्या है, है। और ये बहुत ही फेमस है, इंपॉर्टेंट भी है, ये आपके एग्जाम में भी आया था अगली बार, तो आप इसे तैयार कर लेंगे कि सोहत ओढ़े पीत पटु श्याम सलोने गात, मानो नीलमणि शैल पर आतप परियो प्रकाश, ये उसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। नेक्स्ट है तेरहवां कि रोला छंद में कुल कितने चरण होते हैं? जो रोला छंद आपका होता है उसमें कितने चरण होते हैं? तो चार चरण होते हैं। रोला छंद में कुल चार चरण होते हैं। चौदहवां क्वेश्चन है कि आकर्षण शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग किया गया है? जो आकर्षण शब्द होता है उसमें किस उपसर्ग का प्रयोग किया जाता है? तो उपसर्ग आगे लगता है, यानी जो आ है उसी का प्रयोग किया जाता है। आकर्षण शब्द में आ उपसर्ग का प्रयोग किया गया है। रचना के आधार पर वाक्य के कितने भेद हैं? देखिए अगली बार आपके व्याकरण से बहुत कम क्वेश्चंस आए थे, लेकिन इस बार व्याकरण पर ध्यान दिया गया है और व्याकरण में क्वेश्चन दिए गए हैं। जैसे रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो तीन प्रकार के होते हैं। रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। सोलहवां क्वेश्चन है कि पीताम्बर में कौन सा समास है? तो पीताम्बर में देखिए पीला है वस्त्र जिसका, अंबर यानी वस्त्र और पीताम्बर यानी पीला, पीला है वस्त्र जिसका। देखिए इसमें कर्मधारय और बहुव्रीहि दोनों होगा, कर्मधारय समास भी है और बहुव्रीहि समास भी है, लेकिन आप ओ एम आर सीट पे बहुव्रीहि को टिक करेंगे, क्योंकि जहाँ पे कर्मधारय और बहुव्रीहि दोनों आ जाती है तो वरीयता किसको देते हैं? बहुव्रीहि को, यानी बहुव्रीहि को ही माना जाता है। तो बहुव्रीहि क्या इसका राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आंसू का तत्सम रूप है। जो आंसू का तत्सम रूप है वो क्या है? अश्रु है। आंसू का तत्सम रूप अश्रु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अठारहवां कि कर्तृवाच्य में किसकी प्रधानता होती है? क्या कर्ता की प्रधानता होती है कि कर्म की, कि भाव की, कि इनमें से कोई नहीं? तो कर्तृवाच्य है तो कर्ता की प्रधानता इसमें होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ताभ्य शब्द में वचन एवं विभक्ति है, ये तद का एक रूप है, किसका? तद का। और इसी में पूछा गया है कि जो ताभ्य है शब्द वो किस वचन और किस विभक्ति की है, तो चतुर्थी विभक्ति और बहुवचन, ये चीज़ें आपको रटनी पड़ेंगी, इसका रूप वगैरह आपको रटना पड़ेगा। तो चतुर्थी विभक्ति बहुवचन इसका क्या है? राइट ऑप्शन है। बीसवां क्वेश्चन आपको दिया है कि निम्नलिखित में से सर्वनाम है। सर्वनाम क्या है? वह, जहाँ पे जैसे ही सी इट आप इंग्लिश में पढ़ते हैं, कि किसी के नाम के स्थान पे जो शब्द लगता है, यानी वह किसी के लिए लगा ही होगा, तो वह क्या इसमें सर्वनाम है, यानी प्रोनाउन है। अब देखिए खंड ब आपका यहाँ से स्टार्ट होता है। खंड ब, खंड म में देखिए निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए, यानी कि दो दो नंबर के क्वेश्चन है आपके तीन, यानी टोटल छः नंबर का क्वेश्चन है। देखिए पहले पैसेज को आप पढ़ेंगे। पैसेज में दिया है कि यह कोई बात नहीं कि एक स्वभाव और रुचि के लोगों में ही मित्रता हो सकती है। समाज में विभिन्नताएं देखकर भी लोग एक दूसरे से आकर्षित होते हैं। जो गुण हम में नहीं है, हम चाहते हैं कि कोई ऐसा मित्र मिले जिसमें वे गुण चिंताशील मनुष्य प्रफुल्लित चित्त का साथ ढूंढता है, निर्बल बलि का और धीर उत्साही का। उच्च आकांक्षा वाले चंद्रगुप्त युक्ति और उपाय के लिए चाणक्य का मुंह ताकता था। नीति विशारद अकबर मन बहलाने के लिए बीरबल की ओर देखता था। तो देखिए आपका पैसेज था और इसमें देखिए पहला क्वेश्चन दिया है कि उपयुक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो जो गद्यांश का संदर्भ है, अब आपको पता चल गया होगा कि यहाँ पे मित्रता चैप्टर से लिया गया है। तो जो मित्रता का संदर्भ आप लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के मित्रता नामक पाठ से ली गई है, जिसके लेखक हमारे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं। और यहीं पे आपका संदर्भ कंप्लीट हो जाएगा और आपको दो नंबर क्या होगा, मिल जाएगा इसमें। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। अब देखिए रेखांकित अंश में दिया है कि यह कोई बात नहीं है कि स्वभाव और रुचि के लोगों में ही मित्रता हो, यानी ये कोई ज़रूरी नहीं होता है कि जो एक ही स्वभाव के लोग हों उन्हीं के बीच मित्रता हो, क्योंकि कमज़ोर व्यक्ति चाहता है कि जो कोई बलवान व्यक्ति है वो मेरा मित्र रहे, ताकि कहीं अगर जो लड़ाई झगड़ा हो तो मैं क्या हूँ, उसका साथ ले सकूँ। यानी कि विभिन्नताएँ देखकर भी लोग एक दूसरे को पसंद करते हैं। यानी जैसे कि आपके में जो क्वालिटी सेम रहती है, दूसरे में वही क्वालिटी है तो आप उसे पसंद नहीं करेंगे, थोड़ा सा आपसे क्वालिटी में वो हाई है तो आप उसे पसंद करेंगे। तो इसकी व्याख्या करनी है अपने शब्दों में, एग्जाम्पल देकर इसको बताना है, यानी इसी शब्द की आपको क्या करना है, टोटल व्याख्या करके अपने शब्दों में इसे लिखना है और फिर यहाँ पे भी आपको दो नंबर मिल जाएगा। अब देखिए लेखक ने लेखक के अनुसार समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर क्यों आकर्षित होते हैं। तो भाई अभी यही बात हो रही थी कि क्यों आकर्षित होते हैं, क्योंकि जो मान लीजिए कोई निर्बल व्यक्ति है तो चाहेगा कि मैं बलवान व्यक्ति को अपना मित्र बनाऊं ताकि जरूरत पड़ने पर वो मेरा साथ दे सके। कोई गरीब व्यक्ति है तो धनी व्यक्ति को अपना बनाता है मित्र ताकि धन की जरूरत पड़ने पे हम उसे ले सके। जो धीर व्यक्ति है वो उत्साही को अपना मित्र बनाता है ताकि उसमें उत्साह भर सके। तो इसी तरह आपको इसका आंसर लिखना है और आपको छः नंबर यहाँ पे मिल जाएंगे। और जो आपका इसका नहीं आ रहा है तो अथवा में करके दिया है कि हे भगवान, तब के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, परमपिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस, पिताजी क्या भीख न मिलेगी, क्या कोई हिंदू भूमि पृष्ठ पर न बचा रह जाएगा। देखिए ये सब दिया है, ममता चैप्टर से लिया गया है, तो इसका भी लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के ममता नामक पाठ से लिया गया है, जिसके लेखक कौन है, जयशंकर प्रसाद जी हैं। और यहाँ पे भी लिखेंगे और यहाँ पे भी रेखांकित अंश को आपकी व्याख्या करनी है, यानी दो नंबर आपको संदर्भ का मिलेगा और दो नंबर आपको व्याख्या का मिलेगा। और लास्ट में एक दिया गया है क्वेश्चन कि ममता द्वारा किस कार्य को ईश्वर की इच्छा के विरुद्ध बताया गया है। तो देखिए परमपिता की इच्छा के विरुद्ध इतना साहस पिताजी, हे भगवान तब विपत्ति के लिए। तो इसमें आपको पढ़ना है और इस प्रश्न पर का आपको क्या करना है, उत्तर देना है, और इसका भी आप उत्तर देंगे तो आपको दो नंबर मिल जाएगा। ओके, दूसरा क्वेश्चन आपका दिया है कि दिए गए पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों का उत्तर दीजिए। सेम गद्य जैसे था वैसे ही आपको पद्य मिलेगा कि देखिए चरण कमल बंदौ हरिराई, जा की कृपा पंगु गिरिलंग है, अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहिर सुनय गूंग पुनि बोले, रंग चले सिर छत्र धराई, सूरदास स्वामी करुणामय, बार बार बंदौ तिही पाई, बार बार बंदौ तिही पाई। अब इसमें दिया है कि उपयुक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए, तो आपको याद करना पड़ेगा कि वो किस चैप-, किस चैप्टर से लिया गया है, सूरदास के पद हैं वो, तो कौन मतलब किस चैप्टर से लिया गया है, और उसी तरह संदर्भ आपको लिखना है कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक जिस पाठ से भी लिया गया हो, ऐसे आपको करके लिखना है। और रेखांकित अंश की आपको व्याख्या करनी है। रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे करनी है, जैसे कि जो बहिरो सुने गूंग पुनि बोले, रंग चले सिर छत दराई, यानी कि प्रस्तुत पंक्ति में सूरदास जी कहते हैं कि कोई बहरा व्यक्ति भी है तो भगवान की कृपा से क्या करने लगता है, फिर से बारह व्यक्ति बहिरे सुने यानी बारह व्यक्ति फिर से सुनने लगता है और गूंगा व्यक्ति पुनः बोलने लगता है। इसी तरह आपको इसकी व्याख्या करनी चाहिए, जिस तरह आपको बुक में दिया होगा या फिर आपने पढ़ा होगा उसकी व्याख्या करनी है, तो आपको दो नंबर इसमें मिल जाएगा। और उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है, अलंकार आपको बताना है। तो चरण कमल बंदव हरिराई, जा कृपा पंगु गिरिलंगे, अंधे को सब कुछ दर्शाई, बहिरो सुने गूंग पुनि बोले, रंग चले सिर छत्र धराई, सूरदास स्वामी करुणामय, बार बार बंदव तिही पाई। देखिए इसमें कई प्रकार के अलंकार हैं इसमें, तो आप इसमें अलंकार जो होगा उसको क्या करेंगे, लिख देंगे अलंकार को भी। ओके, जैसे कि मान लीजिए कि जहाँ पे शब्द की आवृत्ति हो रही है वहाँ पे अनुप्रास अलंकार होता है, बट इसमें क्या दिया है कि चरण कमल बंदव हरिराई। अब इसमें तुलना किया है कि चरण कमल बंदव हरिराई, तो जहाँ पे तुलना किया जाता है वहाँ पे उत्प्रेक्षा अलंकार भी होता है, यानी कि उत्प्रेक्षा अलंकार भी इसमें है। जैसे कि चरण कमल बंदव हरिराई, जो भगवान के चरणों की तुलना की गई है वो कमल रूपी फूलों से की गई है, तो आप समझ सकते हैं जिसमें तुलना किया गया है तो इसमें कौन सा अलंकार है, उत्प्रेक्षा। यहाँ पे आप लिख देंगे कि उपयुक्त पंक्तियों में उत्प्रेक्षा अलंकार है, और अथवा करके दिया है तो इसे आप देख लेंगे, अथवा में भी एक दिया है तो इसको भी आप कर लेंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मिलेगा कि प्रश्न दिए गए संस्कृत गद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए, और आपको इसका अनुवाद करना है। जैसे कि ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति संस्कृत भाषायां केंद्रमस्थि इत एव संस्कृत वागमस्य संस्कृते आलोक सर्वतः पृष्ठ, यानी कि वाराणसी चैप्टर से देखिए आपका एक इस मतलब दिया गया है गद्यांश, मतलब इसको आपको संस्कृत गद्यांश में वाराणसी चैप्टर आपको तैयार ही कर लेना है, क्योंकि हर साल पूछता है आपके बोर्ड एग्जाम में, वाराणसी से पक्का ही पक्का क्वेश्चन आएगा। तो इसको आपको हिंदी अनुवाद करना है, इसका संदर्भ लिखना है। तो लिखेंगे प्रस्तुत पद्या प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के संस्कृत खंड काव्य इसके वाराणसी नामक चैप्टर से लिया गया है। और उसके बाद से यहाँ से आप लिख देंगे इसका अनुवाद, कि इसका अनुवाद क्या होगा कि ऐसा नगरी भारतीय संस्कृति, यानी यह जो नगरी है वो भारतीय संस्कृति और संस्कृत भाषा का केंद्र स्थल है, इसका आप अनुवाद करके हिंदी पूरा लिख देंगे। अब देखिए अथवा में करके मानव जीवन नामक चैप्टर से मानव जीवन संस्करण, यानी कि जो मानव जीवन का चैप्टर है उससे लिया गया है और इसके बारे में भी दिया गया है। ओके, और यहाँ पे फिर अथवा में आपको देखिए चौथा क्वेश्चन आपको दिया गया है कि दिए गए संस्कृत पद्य में से पद्यांश में से किसी एक का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। दो दिया गया है, इसमें से किसी एक को करना है आपको। जैसे मानव हित्वा प्रियो भवति क्रोधम हित्वा न सोचती, और यहाँ पे देखिए सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्, यानी सभी सुखी रहें। इसका अनुवाद मैं बता देता हूँ आपको कि इसमें दिया है सर्वे भवन्तु सुखिनः, यानी सभी क्या रहें, सुखी रहें, सभी निरोग रहें, सभी दुख सभी सुख को देखे कोई भी दुख का भागी न हो, सभी कल्याण को देखे कोई भी दुख का भागी न हो। अब देखिए पांचवा प्रश्न आपको मिलेगा कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों का में से किसी एक का उत्तर दीजिए। अब जैसे जो भी आपके जिले में खंड काव्य लगता हो, मेवाड़ मुटु मुकुट, अग्र पूजा, मातृभूमि, कर्ण और करमवीर भरत, कर्ण खंड काव्य, तो इसमें से कोई भी आप में लगता हो, जैसे कि मऊ में लगता है अग्र पूजा खंड काव्य, तो जैसे जैसे आप में जो भी खंड काव्य लगता हो आप उस खंड काव्य को पूरा का पूरा तैयार कर लेंगे तो आपको इसमें तीन नंबर मिल जाएगा खंड काव्य का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी एक का जीवन परिचय लिखिए। देखिए यहाँ पे गद्य से दिया गया है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इसमें से किसी एक का लिखिए जीवन परिचय और पाँच नंबर आप ले जाइए, और इसमें से भी किसी एक का लिखिए और पाँच नंबर ले जाइए, यानी दिए गए कविताओं में से किसी एक का जीवन परिचय देते हुए उनकी एक प्रमुख रचना का उल्लेख कीजिए। अब देखिए सातवां क्वेश्चन आपको मिलेगा कि एक ऐसा प्रश्न पत्र लिखिए जो आपको कंठस्थ याद हो और जो प्रश्न पत्र में न आया हो, यानी आपको अलग प्रश्न पत्र से अलग हट के लिखना है, तो कोई एक श्लोक और आप याद कर लेंगे जो कि आपको लिखना रहेगा, यानी आप दो तीन श्लोक याद करेंगे तो आपका कवर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए। देखिए यहाँ पे आपको प्रश्न मिलेगा कि भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, भारतीय संस्कृति का मूल कहाँ है, मतलब कि स्थित है, मूलम किम अस्ति, मूल क्या है भारतीय संस्कृति का। और पुरुराजा को आसित, पुरुराज कौन था, चंद्रशेखर को आसित, चंद्रशेखर कौन था, वीर केन पूज्यत, वीर वीणर पूज्यत। आपको पता होगा कि वीर की पूजा कौन करता है, तो वीर ही करता है, यानी वीर वीणर पूज्यत चंद्रशेखर को आसित, तो चंद्रशेखर एक भारत वीर आसित, पुरुराजा को आसित। तो इसी तरह आपको जितने क्वेश्चन है उसका आंसर आपको लिखना है। और लास्ट क्वेश्चन आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लास्ट में आपको देखिए एक विषय पर निबंध लिखना है ये आपको देखिए यहाँ पे निबंध लिखना है सात नंबर का, और आपको नौ क्वेश्चन पहले थे लेकिन इस बार चौबीस में आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे। और अपनी विषय रुचियों का उल्लेख करते हुए अपने मित्र पर, मित्र को एक पत्र लिखिए जो चार नंबर का आपको मिलने वाला है। और यहाँ पे देखिए नौ नंबर का निबंध पल रहता था लेकिन अब आपका निबंध सात नंबर का हो गया है। तो अभी भी आप इस निबंध को वरीयता देंगे और निबंध पूरा लिख के आएंगे बोर्ड एग्जाम में। और अपनी विषय विशेष रुचियों का उल्लेख करते हुए अपने मित्र पर एक को एक पत्र भी लिखना है, यानी पत्र लेखन भी इसमें आ गया है। सो दोस्तों चलिए इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। और आपको प्रश्न पत्र कैसा लगा और ये यूपी बोर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा जारी किया प्रश्न पत्र था। तो दोस्तों अगर जो आपकी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, क्योंकि जब तक आपका 2024 बोर्ड एग्जाम नहीं हो जाता तब तक हम आपकी तैयारियां को तै-, मतलब आप, आपकी तैयारियां करवाएंगे।